आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सांप गति करते समय अपने शरीर के कौन से भाग का प्रयोग करते हैं? यहाँ हम सांप की बात करें तो यह सांप जो होते हैं सरीसर्प वर्ग के अंतर्गत आते हैं। सरीसर्प वर्ग के अंतर्गत आते हैं तथा इनमें क्रीपिंग और क्रोलिंग मोड का लोकोमोशन यानी कि यह रेंगते और सरकते हैं। सांपों में पर अन्य जानवरों की तरह कोई पाद्य अंग नहीं होते हैं। इनमें इनका लचीला शरीर होता है, इनके पास लचीले शरीर होता है। यह अपने लचीले शरीर का उपयोग करके गति करते हैं या गति करते हैं का उपयोग कर उपयोग करते हैं गति के लिए। मूवमेंट उनका उनसे ही होता है। इनमें एक स्पाइनल कॉर्ड जो होती है, स्पाइन स्पाइन होती है, उनकी एक रीढ़ से, रीढ़ की हड्डी से, स्पाइन से 400 पसलियां जुड़ी होती हैं। 400 पसलियां जुड़ी हुई होती है और यह अपने 400 पसलियों से जुड़ी मांसपेशी जो होती है, यह 400 पसलियां स्पाइन से जुड़ी होती है, 400 पसलियों से मांसपेशियां जुड़ी होती हैं। यह मांसपेशियां जो जुड़ी होती है यह उनको तैरने में और चढ़ने में, रेंगने में मदद करते हैं। यह सांप को रेंगने, चढ़ने में मदद करते हैं। तो यहाँ पे जो सांप है, सांप गति करते समय अपने लचीले शरीर का उपयोग करता है।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।